जय हिंद बच्चों, Force Defence Academy के यूट्यूब चैनल में आप सभी डियर स्टूडेंट का स्वागत है बच्चों। आइए आज का हमारा टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक आप सब बच्चों के लिए हम लेकर आए हैं आपके बीच में, और बहुत ही मजेदार टॉपिक है आप सब बच्चों के लिए। तो आप जब इसको पढ़ते हैं बच्चों तो वैसे ही आपको इंटरेस्ट क्रिएट होता है। बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है डियर स्टूडेंट, आप सब प्यारे बच्चों के लिए हमने जैसे आज से हमने मेडाइवल हिस्ट्री को स्टार्ट किया है, ये ना मध्यकालीन भारत के इतिहास के बारे में हम जानेंगे, महत्वपूर्ण तथ्य के बारे में हम आज पढ़ेंगे बच्चों, जो आज सब लोगों के लिए, आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा।
जो आज सब लोगों के लिए, आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा।
ठीक है बच्चों, तो इसलिए आप आ जाइए जल्दी। सभी बच्चों को जय हिंद। कंटिन्यू आप सब जुड़ रहे हैं, सभी बच्चों को जय हिंद, जय हिंद। आ जाइए प्यारे बच्चों, जय हिंद। तो देखो बच्चों, हम अभी तक हमने जितने भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज किए हैं वो सभी अलग-अलग विषय के थे। तो हमने सबसे पहले, क्योंकि आपको पता है कि मॉडर्न इंडिया का वेटेज ज्यादा रहता है, तो हमने सबसे पहले पांच सेट जो मॉडर्न इंडिया के कंप्लीट किए। अब मैं हम मेडिवल और फिर एंशिएंट इंडिया के जो सेट है वो करने वाले हैं, ठीक है। तो आज हम आपके बीच में मेडिवल इंडिया का, मध्यकालीन भारत का इतिहास जो है सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है, और उसमें जो जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है उन पर हम भी चर्चाएं करेंगे बच्चों। तो चलो आइए स्टार्ट करते हैं आज का पहला। सभी बच्चों को जय हिंद। मेरा आज का पहला क्वेश्चन है, देखिए आपकी स्क्रीन पर है और आंसर दीजिए बच्चों। क्वेश्चन का लेवल थोड़ा सा हमने अच्छा रखा है, कुछ इजी भी आएंगे, कुछ सोचने वाले क्वेश्चंस भी रहेंगे, यानी आपको सोचने पर मजबूर जरूर करेंगे। ठीक है बच्चों, चलो तो देखिए क्वेश्चन जो है वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है, महत्वपूर्ण है।
ठीक है बच्चों, तो इसलिए आप ठीक है महत्वपूर्ण
क्वेश्चन का देखिए और आंसर दीजिए बच्चों। देखो पूछा गया है, the Arab conquest of Sindh laid the foundation of Islam in India, और second it strength Arab trade and encourage more Arabs to settle down on the east coast. Question बहुत शानदार पूछा गया, अरब जो कॉन्क्वेस्ट इंडिया में हुए थे, क्या ये दोनों ऑप्शन सही है, क्या सही है क्या गलत है, आपको इसके बारे में आंसर देना है। बड़ा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये, ठीक है, और इसके बारे में आपको आंसर देना है क्या सही है। जीएम पटेल जय हिंद बेटा। तो क्वेश्चंस को पढ़िए और आंसर दीजिए, बहुत इजी क्वेश्चंस है, हम लेकर आपके बीच में आए हैं।
ठीक है, देखो क्वेश्चन क्या पूछा कि जो अरब जो थे वो सिंध की तरफ आए थे, क्या उन्होंने सिंध में जो इस्लाम को फाउंड किया था भारत में? वो सेकंड है कि जो अरब स्ट्रेंथ थी उन्होंने जो भारत में अटैक किए उससे ईस्ट कोस्ट में बहुत सारे लोग सेटल्ड हुए थे। तो क्या ये बात सही है उनके उनके प्रोस्पेक्ट्स के बिहाफ पर ये बात क्या सही है या गलत है, बताइए। देखो बच्चों, अगर हम देखें तो अरब जो थे वो सिंध की तरफ से आए थे, बिल्कुल सही, और इस्लाम को इंडिया में उन्हीं के समय स्टेब्लिश हुए थे, बहुत सारे लोग आकर सेटल्ड हो गए थे, ये बात बिल्कुल सही है। ठीक है, दूसरा strength Arab trade encourage more Arabs to settle down India east coast, ये भी बात सही है, यानी लगभग दोनों ही सही है बच्चों, दोनों ही इसके आंसर सही है, वन और टू बोथ, ठीक है, बोथ दोनों ही सही है ना, ऑप्शन आपके दोनों ही सही रहेंगे, क्योंकि अरब इन्वेजन जब हम पढ़ते हैं तो उनके बारे में दोनों चीज सही कही जाती है। ठीक है, चलो next question, who among the following is well known for his contribution in the field of algebra? आप मैथमेटिक्स में अलजेब्रा पढ़ते हैं बच्चों, बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है अलजेब्रा का, और ये अलजेब्रा जो है इसको भारत में किस साइंटिस्ट ने या किस मैथमेटिशियन ने इसके कंट्रीब्यूशन में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, बचाइए। आर्यभट्ट, ब्रह्मगुप्त, भास्कर आचार्य, लल्ला लालिस आचार्य कहे जाते हो, बताइए अलजेब्रा के कंट्रीब्यूशन में किसका महत्वपूर्ण योगदान रहा, जल्दी बताइए बच्चों, आपने पढ़े भी होंगे। चलो देखो देखो बच्चों, बहुत इजी क्वेश्चन है, कोई ज्यादा टफ क्वेश्चन नहीं है ये। अलजेब्रा आप पढ़ते भी होंगे। जीएम पटेल ने आंसर दिया है डी। बेटा ये जो भास्कर आचार्य इसका सही रहेगा। भास्कर आचार्य बहुत बड़े मैथमेटिशियन रहे जिन्होंने अलजेब्रा के कंट्रीब्यूशन में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। याद रखना, बहुत महत्वपूर्ण नाम है भास्कर आचार्य। बहुत, यानी कि मैं बात करूं मैथमेटिशियन के कंट्रीब्यूशन में तो हिंदुस्तान के हर साइंटिस्ट की अपनी अपनी भूमिका रही है। तो ये जो है भास्कराचार्य, इनकी अलजेब्रा में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका रही है। चलो नेक्स्ट बुक है दस कुमार चरित्रम वॉज कंपोज्ड बाय, बड़ी फेमस बुक है दस कुमार चरित्रम।
एंशियंट इंडिया में जो ऑथेंटिक बुक आती है उनमें से एक ये बुक है दस कुमार चरित्र। इसको किसने कंपोज किया था? बहुत फेमस ऋषि मुनि है जिन्होंने इसको लिखा है। कौन है वो? सूरदास है, दांडी है, तुलसीदास है, कालिदास है बच्चों बताइए किसने लिखा है इसको, दस कुमार चरित्र को? बड़ी फेमस बुक है। प्रियंका तारे का कहना है डी, कालिदास ने लिखा है इसको। हाँ, बाकी बच्चे अपना आंसर दे जल्दी, हम फिर चर्चा करेंगे कि लिखा किसने इसको। देखो, अगर आप कालिदास की बुक पढ़ते हो तो उस कालिदास की बुकों में कहीं भी दस कुमार चरित्र का वर्णन नहीं है, ठीक है। अब मैंने एंशिएंट बोला, तुलसीदास, सूरदास, तो मध्यकाल के आंसर रहेगा आपका दांडी। दांडी ऋषि जो थे बड़े प्रसिद्ध ऋषि मुनि थे और उन्होंने दस कुमार चरित्रम को लिखा था, कंपोज किया था बच्चों। कालिदास की बुक रघुवंशम, मेघदूतम, ऋतु संहारम, कुमार संभवम, इनमें कहीं भी ये नाम नहीं आता है, ठीक है। तो आंसर रहेगा आपका दांडी ऋषि जो थे उन्होंने इसको कंपोज किया था, लिखा था। देखो बड़ा फेमस क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको पता हो, destroy Nalanda and Vikramshila university. बताइए, भारत की प्रसिद्ध यूनिवर्सिटियां थी ये, बिहार और बंगाल में हुआ करती नालंदा विक्रमशिला यूनिवर्सिटी को किसने डिस्ट्रॉय किया था? मोहम्मद गोरी, बख्तियार खिलजी, सुबक्तगीन या मूल राज? बताइए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कई बार आता भी एग्जामिनेशंस में। प्रियंका तारे का आंसर बी आया है क्योंकि उसको पता है, इतिहास में कई बार सुना है, उसमें एक बख्तियार खिलजी आया था और हमारे कई सारे विश्वविद्यालयों को तोड़कर चला गया। बिल्कुल सही आंसर दिया, बख्तियार खिलजी ये मोहम्मद गोरी का कमांडर था और इसने नालंदा विश्वविद्यालय, विक्रमशिला विश्वविद्यालय को डिस्ट्रॉय कर दिया था बच्चों, ठीक है। लेकिन दुर्भाग्य आज भी है कि वहां पर बख्तियारपुर इसके नाम से एक शहर नालंदा के पास आज भी इसी के नाम से चलता है। चलो, तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट, मोहम्मद बिन तुगलक, इसका नाम आप जानते हैं, इसको हम अरविंद केजरीवाल ऑफ दिल्ली सल्तनत भी कहते हैं। Is known as man of idea. His idea of central capital and experiment with the nominal token currency was phenomenal. Which one of the following was not a part of his five ambitious project which is had become particularly debatable? हम पढ़ते मोहम्मद बिन तुगलक की पांच विवादित योजनाएं थी। अब बताइए इनमें से क्या कौन सी योजना नहीं है वो?
यानी कि क्वेश्चन पूछा है was not a part of his five ambition project. पाँच में से इनमें से कौन सी योजना नहीं है, बताइए। बड़ा फेमस क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, इसका आंसर आप जानते हैं। पहला transfer of capital, introduction of paper currency, propose Khurasan expedition and taxation in the Doab. बच्चों ने पढ़े हुए आंसर इसका बिल्कुल सही आप दोगे। देखते हैं कौन आंसर देता है। प्रियंका तारे का आंसर बी प्राप्त हुआ है, यानी कि उसने उस चीज को पकड़ लिया है जो शब्द यहाँ पर बोला गया है। देखो आपको पता ट्रांसफर ऑफ कैपिटल था, बिल्कुल किया था इन्होंने, दिल्ली से दौलताबाद देवगिरी किया था। इंट्रोडक्शन ऑफ पेपर करेंसी, देखो यहाँ पेपर लिखा रहा है, जबकि वो क्या था, टोकन करेंसी था, पहले ही ऊपर लिखा रहा है। पेपर करेंसी का चलन तो उस समय पूरे विश्व में था ही नहीं, है ना। तो ये जो है ना ये गलत है, पेपर करेंसी नहीं थी, उसने इंट्रोडक्शन ऑफ टोकन करेंसी किया था। तो ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर आपने लगाया। और ये खुरासान मिलिट्री एक्सपेडिशन तो आपको पता ही है, जहाँ पर इसने एक, एक, एक साल की सैलरी एडवांस दिया था। और दोआब टैक्स में वृद्धि भी बड़ा फेमस था, एम्बिशियस प्रोजेक्ट था इसके। सारे विवादित रहे, सारे ही बहुत ज्यादा परेशान करने वाले थे पब्लिक को, लेकिन इसने पेपर करेंसी इसका कोई प्रोजेक्ट नहीं था। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। देखो बच्चों, the Chalisa the group of forty was the nickname of the Chalisa आप जानते हैं एक फेमस इंस्टीट्यूशन था जो इल्तुतमिश ने एस्टेब्लिश किया था बच्चों, आप बिल्कुल जानते हैं चालीसा के बारे में। तो क्या था वो चालीसा, क्या था बच्चों? Forty great scholar court of Iltutmish है, Turkish nobility created by Iltutmish है, तुर्किश कमांडर ऑफ इल्तुतमिश है, या forty leading slave officer of Iltutmish है। बताइए क्या है? इजी आंसर है, जल्दी आंसर दो बच्चों। देखो बाकी क्वेश्चन भी है जिन पे हमें चर्चाएँ भी करना है, जल्दी जल्दी अपना आंसर दे और उसके बाद हम चर्चाएँ करते हुए चलेंगे। आपको बहुत इंटरेस्ट भी क्रिएट होगा इसमें।
चलो देखते हैं बच्चों। देखो अगर हम बात करें तो ये चालीसा क्या था? चालीस तुर्किश नोबिलिटी क्रिएटेड बाय तो चालीस नोबल थे उसके, कौन थे? नोबल, नोबल जो उसके आप बोल सकते कमांडर भी थे, अच्छे स्कॉलर भी कह सकते हैं, स्लेव भी सब थे, इसलिए आपको नोबल लगाना है क्योंकि चालीस नोबल थे जिनको अलग-अलग काम उसने दिया था, है ना। तो ये नोबल ग्रुप है जो उसका काम करता था। ये इल्तुतमिश ने क्रिएट किया था। स्टार्टिंग में तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने किया था, लेकिन बाद में इसको इल्तुतमिश ने सिस्टमेटिक ढंग से किया था। Next, which of the following statement are is true? True बताना है कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है। Ibrahim Shah was the greatest ruler of the Jaunpur. Ibrahim Shah Sharqi के बाद नाम आप जानते भी होंगे, सुना भी होगा। It was during his reign that Jaunpur got the little of Siraj of India. ये जौनपुर वही है जो मिर्जापुर के पास था। आप समझ में आ गया होगा आपको, मिर्जापुर का नाम लेते ही समझ में आ गया होगा कि जो जौनपुर है वो मिर्जापुर के पास ही है, ठीक है। और इसको स्टेब्लिश जो किया था बच्चों, जोना खां की याद में किया गया था फिरोज शाह तुगलक ने, ये भी आपको पता होगा, हैं। तो अब आपको बताना है बस कि क्या दोनों ऑप्शन सही है, क्या जौनपुर को सिराज ऑफ इंडिया कहते थे या जौनपुर का जो लीडर है इब्राहिम शाह था, क्या था बताइए। आंसर क्यों नहीं दे रहे? जल्दी बच्चों आंसर दे।
सिराज ऑफ इंडिया कहते थे, या जौनपुर का जो लीडर है इब्राहिम शाह था, क्या बताइए।
है बच्चों चलो देखते हैं। इब्राहिम शाह शर्की जो है ग्रेटेस्ट रूलर जौनपुर के थे, बिल्कुल सही है बात है। और it was during his reign that Jaunpur got the little of Siraj of India, बिल्कुल सही है। सिराज ऑफ इंडिया का टाइटल इनको दिया गया था, सिराज ऑफ इंडिया इनको कहा जाता था, बिल्कुल सही बात है बच्चों, ठीक है। तो आपका ऑप्शन ए और दो दोनों ही सही आंसर है बच्चों, ठीक है। Next, consider the following statement related to Nayanars and Alvars. बच्चों ये क्वेश्चन CDS में कई बार सिंपल पूछा गया कि नैनार और अलवार्स क्या थे, क्या है बताइए। They disregarded the austerities preached by Jain and Buddhist and preached personal devotion, uh, to God means of salvation. और Nayanars were Shaivite and Alvars were Vaishnavite. बताइए क्या सही है दोनों में से, एक दो, दोनों या दोनों नहीं? बताइए बच्चों क्या सही है।
बड़ा फेमस क्वेश्चन है, अलवार और नयनार का कई बार आ भी चुका है। तो आपको याद रखना है, ये कोई बौद्ध जैनिस्ट से कोई इंस्पायर नहीं थे, ना ही सोल्वेशन इनका मीनिंग था। ये शिव को मानने वाले और वैष्णव को मानने वाले थे, ये बात सही है। ओनली टू आपका सही आंसर रहेगा, बी इज करेक्ट आंसर रहेगा बच्चों। ठीक है, बिल्कुल सही आंसर दिया त्रिपाठी ने। चलो भाई, Who said God no man's watch and quire not his caste in the next world there is no caste. यानी ईश्वर कभी व्यक्ति से अपनी जात नहीं पूछता, ना ही ईश्वर ने कभी किसी को जात के हिसाब से बनाया है। ये थॉट किसने कहा है? चैतन्य महाप्रभु ने कहा है, गुरु नानक ने कहा है, रामानंद जी ने कहा है या कबीर ने कहा है? बताइए। ज्ञानंद त्रिपाठी का आंसर आया है सर डी, कबीर जी ने ऐसा कहा है। चलो बाकी बच्चे, निकिता यादव का भी डी आंसर हमें प्राप्त हुआ है। बच्चों ये जो बात बोली थी गुरु नानक ने बोली थी, क्योंकि गुरु नानक जो थे जाति व्यवस्था के खिलाफ थे। मैंने बताया था इन्होंने दो ऑप्शन दिए थे, संगत और पंगत, एक साथ बैठकर भोजन करना और एक साथ बैठकर ईश्वर का भजन करना, जिससे जातिवाद को कभी इन्होंने बढ़ावा नहीं दिया। इनका कहना था कि ईश्वर ने कोई जातियां नहीं बनाई। Option B is correct answer. Next, why has Al Biruni written that was little different between Vaishyas and Shudras? क्या बेसिक मीनिंग या डिफरेंस बताया है अल बरूनी ने वैश्य और शूद्र के बारे में? आप जानते हैं चार वर्ण हैं हमारे, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। तो वैश्य और शूद्र के बारे में क्या डिफरेंस बताया उन्होंने? Vaishya join the fold of agriculture, with the decline of trade and commerce, the Vaishya lost the economic status. Vaishya come to marry freely with the Shudras caste. क्या बताया बताइए? ऑप्शन आपको बहुत इजी इसमें दिख रहा है, तो बताइए क्या रहेगा सही आंसर? जल्दी अपना आंसर दीजिए। प्रियंका तारे का आंसर डी मिला है, एक या दोनों ही सही है, बिल्कुल सही आंसर दिया है, है ना, दोनों ही बात सही है, क्योंकि जो वैश्य थे join of the fold of agriculture उन्होंने ज्वाइन कर लिया था। With the decline of trade and commerce Vaishya lost their economic status, है ना। तो वैश्य जो कैटेगरी थी वो भी क्या हो गई, शूद्र की कैटेगरी में आ गए थे, यानी किसान बन गए थे, क्योंकि बहुत नुकसान हुआ था उनको। बिल्कुल सही बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़े समझने वाले, लेकिन बच्चे वैसे, अ, थोड़े से दिख नहीं रहे हैं, कोई बात नहीं, आप जितने उतने ही आंसर दे।
Akbar introduced the Dahsala system for land revenue administration. One third of the produce was the state share. The Dahsala system was a further development of the Japti system और Nashak system was used to collect the revenue. ये आप अगर देखते हो बच्चों तो ये मुगल एडमिनिस्ट्रेशन जब हम पढ़ते हैं और मुगल एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में जो रेवेन्यू कलेक्शन है उनके बारे में यहाँ चर्चा हुई है। मुझे लगता है CDS के बच्चों ने सबने बहुत ज्यादा पढ़ लिया है, इसलिए उनको ऐसा लगता है कि अब इतिहास में कोई जरूरत नहीं है, इसलिए हो सकता है चलो अच्छी बात है आपने पढ़ लिया, अब आगे क्लासेस आपकी वैसे ही बंद कर दी जाएगी, है ना। कोई बात नहीं, आप सब बच्चे पढ़ चुके हैं, अच्छी बात है, एग्जामिनेशन आ रही है, ठीक है बच्चों। तो इसका आंसर दीजिए, आज अपना लास्ट सेशन रखेंगे, उसके बाद देखेंगे रखना है या नहीं रखना है, ठीक है बच्चों। चलो इसका आंसर दीजिए आप। Akbar introduce Dahsala system for land revenue. तो देखो बच्चों इसका आंसर रहेगा सभी सिस्टम इसके सही है, है ना। डी आपका आंसर रहेगा, क्या रहेगा बच्चों, डी आंसर रहेगा। है बेटा प्रियंका तारे, इसका आंसर डी रहेगा क्योंकि ये सारे सिस्टम वहां पर चलते थे, ठीक है ना, ठीक है, ऑप्शन आपका डी रहेगा। Next, which one of the following was not of the reason for general decline in trade and commerce during 8 to 10 century? एक कौन सा ऐसा रीजन नहीं था जिससे कि 8 से 8 टू 10 सेंचुरी के बीच, बीच में पूरा व्यापार आपका खत्म हो गया? क्या कारण ऐसा नहीं आपसे पूछा है, ठीक है बच्चों। The distribute condition in the waste created by expansion of Arab and growing danger of sea piracy. The tendency among the Indian merchant and tra- traders to acquire landed property and join the rank of the ruling aristocracy. The revision of social value, including prohibition of undertaking of sea voyage, increase in the internal trade tariffs, custom duties, restriction placed on the movement of trade caravans. तो इनमें से एक कारण नहीं है, वो कारण आपको देखना है, बाकी तो सब कारण थे इसमें से। बताइए वो कौन सा कारण था? तो बच्चों अगर हम कारण की चर्चा करें तो वो कारण था हमारा the revision of social value including prohibition of undertaking of sea voyage. इससे हमें कोई नुकसान नहीं हुआ था, बाकी सब चीजों से हमें नुकसान हुआ था। क्वेश्चन का लेवल बहुत शानदार है जो एग्जामिनेशन में आपके आता है, लेकिन कोई बात नहीं, आप जितने बच्चे उतने ही अगर पढ़ लेंगे तो कोई अच्छी बात रहेगी, है ना। तो ऑप्शन आपका सी रहेगा बच्चों। Next, Ram Charitra written by Sandhikar Nandi in the twelfth century was, है ना, ये बड़ी फेमस पुस्तक है रामचरित्र रिटर्न बाय संधिकर्णानंदी। तो बताइए किसके बारे में स्टोरी है इसमें, ट्वेल्थ सेंचुरी में लिखी गई थी। Story, story of Lord Rama in popular poetic style in Oriya language, Odia language में लिखा था। First transaction of Valmiki Ramayana on to Telugu language में। History of love affair between rich merchant and Pataliputra and beautiful courts. Sen story of conflict between Kaviratta peasants and Pala prince. बताइए किसकी स्टोरी है इसमें, किसकी स्टोरी के बारे में इसमें चर्चा हुई, तो मैं आंसर दूँगा story of conflict between the Kavarat peasants and Pala prince. जो थे बच्चों पाल प्रिंस बड़े फेमस थे यहाँ पर, जिनका नाम रामपाल था, उनका स्टोरी है। तो हमेशा रामचरित्र के नाम से ऐसा ना हो कि भगवान राम के ऊपर लिखी गई, ऐसी चीज एग्जामिनेशन में पूछी जाती है। तो ये स्टोरी है किसके बीच में, conflict between Kavarat peasants and Pala prince Kumar Pal के बीच की स्टोरी है इसमें। Next, the Devadasi system become quite prevalent. Devadasi के बारे में पूछा है। From the Chola period because temple because large complex which required large number of permanent women workers. The Chola monarch were patrons of Shaivism. The most famous beautiful Chola bronze were those of Nataraj. The most famous Buddhist monastery in Chola Empire in which liberal donation were made by the Chola monarch as well by Shailendra king of Sri Vijay was in Nagapattinam. बताइए इनमें से क्या-क्या सही स्टेटमेंट है चोला एम्पायर के बारे में। ठीक है, आपको सही स्टेटमेंट बताना है चोला एम्पायर के बारे में, क्या स्टेटमेंट सही है। चलो देखते हैं। तो बच्चों चोला एम्पायर की मैं अगर बात करूँ तो साउथ इंडिया का बड़ा फेमस एम्पायर रहा है। देखो इसके बारे में अगर बात करूँ देवदासी सिस्टम बच्चों क्वीन प्रिवेलेंट की बात की काफी तादाद में था, large number permanent women workers को लिया जाता था, ये, ये था लेकिन इतना ज्यादा नहीं था, जो बोला गया वो नहीं था, इतने ज्यादा तादाद में नहीं था। बाकी the Chola monarch was patron of Shaivism, ये सही है। Most famous beautiful Chola bronze Nataraj बिल्कुल सही है। और जो ये चोला मोनार्क के लिए डोनेशन की बात कही थी नागापट्टनम में, ये भी सही है ना। टू थ्री फोर सही है, ऑप्शन सी आपका सही रहेगा। यहाँ क्या रहेगा आंसर आपका, सी रहेगा। ऐसे ही क्वेश्चन CDS में आते हैं, है ना। अब जिसको आता है वो बच्चा कर लेगा।
बाकी तो सब परांगत हो ही हो। चलो नेक्स्ट, अब आपको मिलाना है कौन किस डायनेस्टी से मैच नहीं है। नॉट करेक्टली मैच, बहुत इजी है, इसका आंसर तो शायद आप दे दोगे। देखो स्लेव डायनेस्टी कुतुबुद्दीन ऐबक है, तुगलक डायनेस्टी गयासुद्दीन तुगलक है, खिलजी डायनेस्टी जलालुद्दीन खिलजी है, फर्स्ट अफगान एम्पायर शेरशाह सूरी है। तो बताइए कौन सा इसमें करेक्ट मैच नहीं है? बिल्कुल इजी आंसर है इसका बच्चों, करेक्ट मैच नहीं है। डी आंसर दिया है, ए आंसर भी आया है, बी आंसर भी आया है। इतनी देर में आंसर दे रहे हैं, बहुत इजी मिल गया तो आंसर दे दिया, जबकि चुपचाप बैठे हुए थे। ये आंसर है बच्चों डी, फर्स्ट अफगान एम्परर है। आप भूल गए, अफगान एम्परर शेरशाह सूरी नहीं था पहला, ये सेकंड है। पहला तो बहलोल लोदी था। कौन था? बहलोल लोदी था। ये तो सब क्लियर है। ऐसे अगर क्वेश्चन आप गलत करोगे तो एग्जामिनेशन CDS बच्चों बहुत कुछ माँगता है आपसे। तैयारी में कहीं ना कहीं कमी है आपकी, अभी भी कमी है बहुत, ठीक है, तो याद रखना है ना। तो फर्स्ट अफगान जो है वो ये, ये जो शेरशाह वो सेकंड है, फर्स्ट अफगान बहलोल लोदी था। Next, which of the following was not result of the impact of Turkish conquest on India? बताइए कौन सा इंपैक्ट नहीं पड़ा था, बाकी इंपैक्ट पड़े थे। It pave the way of liquidation of the multi-state system in India. It broke the isolation of Indian society. It led to urban revolution and development of trade and commerce. It helped in the growth of liberal religious reforms movement in Hinduism. बताइए ऑप्शन डी, दोनों का ही ऑप्शन डी है आपका। देखो बच्चों अगर बात करें तो ऑप्शन डी आपने लगाया है, बिल्कुल सही है। It help in the growth of liberal religious reforms movement Hinduism में कोई ज्यादा कुछ नहीं हुआ है इनके आने से, ठीक है ना, बिल्कुल सही है। When the attained kingship he was quite independent.
of rulers and order of Shariat, who was the Sultan of Barni, made his this statement. आपको बताया सुल्तान कि सुल्तान के लिए जियाउद्दीन बर्नी ने स्टेटमेंट कहा था कि when the ten kingship, और आपको पता है भाई वो सुल्तान जिसने किंगशिप थ्योरी को दिया था। बहुत इजी आंसर है इसका भी, है ना। कौन सा सुल्तान था जिसने किंगशिप थ्योरी को दिया था? Sumit Chaudhary, answer C Alauddin Khilji. बच्चों किंगशिप थ्योरी को देने वाला एक ही सुल्तान है, उसका नाम है बलबन, गयासुद्दीन बलबन, जिसने अपने आप को जिल्ले इलाही घोषित कर लिया था। भूल गए आप? Option B Balban, Ghiyasuddin Balban option, ठीक है। Next, the Chola empire was establish. देखो चोला एम्पायर के बारे में क्वेश्चन आया है, ऐसे क्वेश्चन आपसे एग्जामिनेशन में आते हैं। The Chola Empire was established on the ruins of Pallava dynasty of Kanchi. क्या पल्लव डायनेस्टी ऑफ कांची के खंड बिखरने के बाद चोला एम्पायर एस्टेब्लिश हुआ? Krishna third Rashtrakuta king defeated. है बच्चों जल्दी जल्दी चलो आंसर दीजिए। चलो कुछ वेट, वेट करना है आपको, बफरिंग हो रही है तो चलो क्लियर हो गया है, ठीक है बच्चों। तो अब आंसर दीजिए क्या। देखो अगर मैं बात करूं Chola empire was established in the ruins of Pallava king of Kanchi, तो एक गलत है, बाकी तीनों ही आंसर सही है इसके। क्या है, तीनों ही आंसर सही रहेंगे इसको, ठीक है। वो क्यों रहेंगे, क्यों कि बच्चों ये अगर मैं बात करूं इन सब चीजों की तो ये सब चोला एम्पायर के बारे में सही है, है ना। तो आपका ऑप्शन आएगा 2 3 4, यानी ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर रहेगा। Next, a forgotten empire written by the renowned history Robert Sewell is about which of the one of the following empire. बड़ा फेमस युद्ध हुआ था और इतिहासकार रॉबर्ट सेवेल ने इसको लिखा था क्योंकि उन्होंने इस चीज को देखा था, यानी ये, ये आप बोल सकते हो उनके आँखों देखी बात थी। उन्होंने लिखा था ए फॉरगेटन एम्पायर, एक ऐसा एम्पायर जो भूला दिया गया है। ऑप्शन बी, प्रियंका तारे का ऑप्शन बी आया, वो कुषाण के बारे में कहना चाह रही है, ठीक है भाई। बाकी बच्चों का आंसर क्या रहेगा?
हाँ भाई, बाकी बच्चों का आंसर क्या रहेगा? बच्चों, ये जो बुक लिखी गई है ना, विजयपाल डी, ये लिखी गई है विजयनगर के बारे में। किसके बारे में लिखी गई है? विजयनगर एम्पायर के बारे में लिखा गया है। यानी आपको पता है पंद्रह बैटल ऑफ तालीकोटा का युद्ध जब हुआ इतनी बुरी तरह से विजयनगर के सब शहरों को बर्बाद किया गया, खत्म किया गया। उसके प्रत्यक्ष दर्शककर्ता जो थे वो कौन थे? रॉबर्ट सोवेल थे। उन्होंने इस चीज को लिखा है। इतना बड़ा एम्पायर, तो उन्होंने इसके बारे में बहुत अच्छे से इस पुस्तक में लिखा था, ठीक है। तो ये जो है वो विजयनगर एम्पायर के बारे में बच्चों, है ना। चलो नेक्स्ट स्टेटमेंट आपको बताना है। Sanskrit poet Shri Harsh the author of Naishadh Charitram lived in the court of Jaichand. ये क्वेश्चन सुनने के बाद कई बच्चों को ऐसा लग रहा होगा कि इतिहास में अभी भी बहुत कुछ पढ़ना बाकी है। समझ गए बेटा? ये युद्ध जो हुआ था ये बहमनी और विजयनगर के बीच में हुआ था, ठीक है ना, जिसमें विजयनगर बुरी तरह पराजित हुआ था। तो ये दिमाग में बात डाल लेना कि इतिहास वो चीज है जिसको पढ़ने से अगर आपने छोड़ दिया, और मुझे नहीं लगता कि लॉकडाउन में आप सब बच्चों ने पढ़ा भी होगा उसको, हैं, तो याद रखना दिमाग से सब कुछ भाग जाएगा। और ये क्वेश्चन देखने के बाद आपको लगा होगा इतिहास में अभी भी आपको कुछ नहीं आता है। क्यों? क्योंकि आपके दिमाग सिर्फ आप पॉलिटी पॉलिटी में रहेगा, और पॉलिटी में भी पॉलिटी होती है, वो भी हर किसी से कहाँ बनती है। देखते हैं ऐसे क्वेश्चन आते हो और आप बोलते हो कि सर हमसे एग्जामिनेशन में नहीं बनता है। कारण है उसका, कारण है क्योंकि पढ़ाई हम सोचते थे आराम से आते हैं, हम बड़े आधे घंटे की क्लास होगी उसके बाद आ रहे हैं हम, ठीक है ना। तो ऐसा ही होगा बेटा एग्जामिनेशन में भी। चलो देखते हैं। Sanskrit poet Shri Harsh the author of Naishadh Charitram lived in the court of Jaichand. क्या ये बात सही है? जयचंद की कोर्ट में रहते थे वो। हरिकेली का नाटक Sanskrit drama inscribed in the stone slabs of walls of mosque named अढ़ाई दिन का झोपड़ा में उसको बदला गया। ये स्टेटमेंट आपने सुने हैं या नहीं सुने? आपको आंसर देना है कौन सा स्टेटमेंट सही है, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड या दोनों गलत है, बताइए। ए बी और बी भी आपका कहना है। बच्चों इसका जो आंसर है वो दोनों ही सही है, यानी एक और दो आंसर सही है, क्योंकि जो श्री हर्ष थे संस्कृत पोएट जिन्होंने निषाद चरित्रम लिखा है वो श्री जयचंद के कोर्ट में रहते थे, बिल्कुल सही है। और हरिकेली का नाटक जो आपको पता बड़ी प्रसिद्ध नाटक थी, संस्कृत ड्रामा थी, वो जो लिखी गई थी वो स्टोन जहां पर था उसकी दीवारों को तोड़कर फिर अढ़ाई दिन का झोपड़ा नामक मस्जिद बनाई गई, और आपको पता है कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनाई थी, कहां पर? राजस्थान में, ठीक है, अजमेर में है ये। तो ऑप्शन एक और दो दोनों ही सही है।
क्या है बच्चों, दोनों ही सही आंसर है। ठीक है, चलो नेक्स्ट देखते हैं। Consider the following statement about the tripartite struggle the 8th century. आपको पता है त्रिपक्षीय संघर्ष के बारे में आपने सुना होगा। ट्रिपार्टाइट स्ट्रगल फेमस इतिहास का एक ऐसा कॉन्फ्लिक्ट था जिससे कि चक्रवर्ती भारत की जो सोच थी वो खत्म हो गई थी, यानी लोग आपस में लड़ना प्रारंभ कर दिए। तो उसके बारे में क्वेश्चन है, it was the struggle between Pals in the east, Gurjar Pratihar in the north and Rashtrakuta in the Deccan. क्या है सब इस, इस तरफ से लड़ रहे थे। The main cause of their struggle was the desire to possess of city of Kannauj, which was symbol of sovereignty at a time. ये कन्नौज के लिए क्या लड़ रहे थे, क्योंकि कन्नौज उस समय संप्रभुता का प्रतीक था, बड़ा संपन्न नगर था, तो जो इस पर राज करेगा समझो भारत पर राज करेगा। क्या ये दोनों स्टेटमेंट सही है? त्रिपाठी का कहना ओनली बी सही है, यानी ए नहीं है उनके हिसाब से सही। बाकी बच्चों का आंसर क्या रहेगा? जयपाल का भी आंसर बी आया है। देखो बच्चों, इसका आंसर रहेगा बोथ, दोनों ही बात सही है। क्या है, दोनों ही बात सही है बच्चों। क्यों? क्योंकि आपने देखा त्रिपक्षीय संघर्ष में तीन थे, पाल जो थे ईस्ट बंगाल की तरफ से थे, गुर्जर प्रतिहार उत्तर की तरफ से थे, और राष्ट्रकूट है वो दक्षिण दक्कन की तरफ से। ये सही है। और वो किसके लिए लड़ रहे थे? कन्नौज के लिए ही लड़ रहे थे। ये बात भी सही है ना, दोनों स्टेटमेंट सही है आपके। बहुत क्या है बच्चों, बहुत statement is correct. Next, which one of the following statement about the teachings of Kabir is not correct? आपको बताना है कबीर की जो टीचिंग थी यानी कबीर की जो शिक्षा थी उसमें से क्या सही नहीं है, बताइए। He was not against pilgrimage and idol worship. He believed in universal love. He emphasized one God and spread of devo-, devoteism. He did not consider it necessary to abandon the normal life of householders. बताइए क्या सही नहीं है, उन, उन्होंने क्या नहीं बोला था, बताइए। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा इसका आंसर रहेगा। देखते कौन सा बच्चा इसका आंसर देता है।
ऑप्शन सी मिला है विजयपाल का, यानी ही emphasize one god and the spread of devotions या डिवोलिज्म, है ना। इन्होंने एक गॉड के बारे में बोला था और उसके बारे में ही कहा था उनके बारे में, तो ये तो बात सही है बच्चों, एक ही गॉड के बारे में उन्होंने चर्चा की, वो कोई भेदभाव नहीं करते थे। तो एक स्टेटमेंट इसमें से दिख रहा है जो उनके बारे में सही नहीं कहा जाता। देखो बच्चों, अगर मैं बात करूं तो ही वॉज नॉट अगेंस्ट, अब यह नॉट लिखा रहा है, जबकि ये होना था he was against pilgrimage and idol worship, यह नॉट लिखा रहा है, इसका मतलब कि क्या वो तीर्थ यात्रा, तीर्थ यात्रा और भगवान की जो पूजा, जो मूर्ति पूजा, उसके विरोध में नहीं थे? बिल्कुल थे बच्चों। तो ऑप्शन ए ही इसका सही आंसर है। ये उनकी शिक्षा नहीं है, क्योंकि उन्होंने तो, इन्होंने तो मंदिर तक बोला था कि काखर पाथर जोड़कर मुल्ला मस्जिद लिए बनाए, तादे बाग क्या बहरा हुआ खुदा, यानी मस्जिद पर भी कटाक्ष किया और मंदिर पर भी कटाक्ष किया, यानी हिंदू मुसलमान दोनों पर कटाक्ष किया। हिंदू पर कैसा किया उन्होंने कटाक्ष? अपने दोहे के द्वारा कि बंदा पूजे मूर्ति तो मैं पूजू पहाड़, ताकि अच्छी भली चाकरी तो पीस खाए संसार। चक्की के बारे में उन्होंने बोला था कि अगर आपको पत्थर पूजने से ईश्वर मिलता है तो मैं पहाड़ पूजूंगा, इसका मतलब वो आइडल वर्शिप के खिलाफ थे। और यहां लिखा रहा नॉट नहीं थे, बिल्कुल थे, ये ना ऑप्शन जो है ए ही उनके बारे में सही रहेगा, ठीक है, करेक्ट रहेगा आपका ऑप्शन नहीं। Next, Abdul Hasan was one of the most eminent painter of Jahangir reason he painted well known Mughal Darbar scene describing. ये बड़ा फेमस पेंटर था जहांगीर के दब-, दरबार का, अब्दुल हसन। कौन सी पेंटिंग के लिए जाना जाता था? Jahangir accession to the throne, Jahangir throne पर बैठे हुए, the arrival of Tansen, Jahangir interaction with the people और the arrival of the Mughal court historians. बताइए कौन सी पेंटिंग इन्होंने बनाई है जिसने पूरे मुगल दरबार को डिस्क्राइब किया, बताइए। ऑप्शन डी प्रियंका तारे का ए कहना है, डी डी कहना। बच्चों सबसे महत्वपूर्ण चीज लिखा रही जहांगीर के दरबार में लिखा रही Jahangir interaction with the people, Jahangir लोगों से बात कर रहे हैं, जहांगीर लोगों से अपनी बातें समझा रहे हैं, हैं तो ऑप्शन क्या रहेगा? ऑप्शन सी रहेगा, ना कि डी रहेगा। Jahangir interaction with the people, Jahangir लोगों से बात करें, उस चीज को उन्होंने डिस्क्राइब किया है, बड़ा फेमस पेंटिंग है।
ठीक है, तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर रहेगा यहां। चलो नेक्स्ट, बुक है बड़ी फेमस बुक के बारे में क्वेश्चन आया है, आपसे पूछा है। Akbarnama and Badshahnama two important books with illustrated Mughal optical historians. While Akbarnama was written by Abdul Hamid Lahori and Badshah Nama authored by Abul Fazl. Third, the Akbarnama is divided into three books from which third book is the Ain Akbari. बताइए क्या सही है? वन, वन थ्री, टू थ्री या तीनों सही है? बताइए क्या स्टेटमेंट सही है बुक्स के बारे में? तोते उड़ गए होंगे आंसरों को देखकर ही, यानी क्वेश्चनों को देखकर ही। बेटा ऐसे क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में एक एक चीज के बारे में। ऑप्शन सी प्रियंका तारे का कहना है टू और थ्री सही है। चलो देख ले, निकिता यादव का डी है। चलो देखते बच्चों, Akbarnama and Badshahnama two important books illustration Mughal optical story, बिल्कुल सही बात है। अकबर का रीजन और बादशाह नामा यानी कि शाहजहां के रीजन के बारे में भी जो सबसे महत्वपूर्ण बुक है। While Akbarnama written by Abdul Hamid Lahori, नहीं अकबर नामा को भूल गए, किसने लिखा? अबुल फजल ने लिखा है, ये अब्दुल हमीद लाहौरी ने थोड़ी लिखा है। एंड बादशाह नामा ऑथर्ड बाय अबुल फजल, यानी उल्टा सीधा कर दिया, ये अबुल फजल ने लिखा और बादशाह नामा अहमद लाहौरी ने लिखा है, है ना। तो ये दोनों गलती हो गई, यानी ये गलत हो जाएगा। The Akbarnama is divided into three books from which the third book is Ain Akbari, बिल्कुल सही बात, क्योंकि आईन अकबरी को शेख फैजी ने लिखा था और अकबरनामा का वो पार्ट थी। तो ये दोनों सही है ना, टू वन और जो थ्री सही है ना, ऑप्शन आपका बी आएगा। क्या आएगा बच्चों? ऑप्शन बी इज करेक्ट. और किसी ने भी ऑप्शन बी सही नहीं दिया, ठीक है, ऑप्शन बी किसी बच्चे ने सही आंसर नहीं दिया, यानी आपका ऑप्शन बी रहेगा। Next, which of the following statement is correct? बताइए क्या करेक्ट है? During the reign of Nasruddin Mahmud Tughlaq Timur, जिसको तैमूर लग्न कहते हैं, Central Asia Turk invaded India and sacked Delhi, है ना। क्या इसी के समय आया था? नसरुद्दीन महमूद तुगलक के समय आया था ये। B the dynasty founded by Khizr Khan, Timur's nominee is not Sayyid dynasty because Khizr Khan was a descent of the prophet. वो प्रॉफिट का डिसेंट मानता था, अपने को वंशज मानता था। बताइए क्या ये बात सही है? है ना, खिज्र खान ने ही क्या इस डायनेस्टी को एस्टेब्लिश किया था? क्या ये ए बी दोनों सही है या दोनों गलत है? बताइए।
यानी ए बी सी डी दोनों चार ऑप्शन है, अब बता दिए क्या सही है क्या गलत है इसमें से। विजय पाल का आंसर ए है, सर ए सही है। त्रिपाठी का बी आंसर है। बच्चों ये दोनों ही आंसर सही है ना, ऑप्शन सी रहेगा। क्या रहेगा भाई? प्रियंका तारा बेटा ऑप्शन सी में दे रखा ना, ए और बी है ना, ये दोनों ही सही रहेंगे। तैमूर नसरुद्दीन मोहम्मद तुगलक के समय ही भारत आया था, ठीक है। चलो next, consider the following statement. Mirabai was a contemporary of Guru Nanak. क्या मीराबाई गुरु नानक के कंटेम्प्रेरी थी? Ramdas was a contemporary of Shivaji. Ramdas ji जो थे क्या शिवाजी के कंटेम्प्रेरी थे? बताइए, एक दो सही, दोनों सही है, दोनों गलत, बताइए बताइए। बड़ा इजी क्वेश्चन है। बी आंसर है, का कहना ओनली टू आंसर है। विजयपाल का सी है, प्रियंका तारे का है। भाई दोनों ही आंसर सही है। अरे रामदास जी भूल गए, गुरु स्वामी समर्थ रामदास इनका पूरा नाम है। शिवाजी के ही तो गुरु थे, कंटेम्प्रेरी थे। और मीराबाई बिल्कुल गुरु नानक के कंटेम्प्रेरी है। दोनों ही स्टेटमेंट सही है। क्या है बच्चों, दोनों ही स्टेटमेंट सही है। गलती कहाँ कर रहे हो आप? दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट है बच्चों, ठीक है। नेक्स्ट, अब क्वेश्चन आपसे बड़ा अच्छा लंबा चौड़ा पूछ लिया गया है। Which one of the following statement about the creation of department by various sultanate is not correct? बताइए। Sorry, sultan is not correct. सुल्तान के बारे में कौन सा करेक्ट नहीं है? पढ़िए। दीवान मुस्त खराज और the department of revenue to realise the area created by Alauddin Khilji. Diwan Amir Koi और the department of agriculture become more prominent during the reign of Muhammad bin Tughlaq. Diwan Bandegan और the department of slaves created by Firoz Shah Tughlaq. और दीवान खैरात और the department public charity is created by Sikandar Lodi. तो बताइए कौन सा स्टेटमेंट इसमें से गलत है? कौन सा स्टेटमेंट गलत है कि उस राजा ने इस डिपार्टमेंट को स्टेब्लिश नहीं किया है? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, अगर ध्यान देंगे तो पकड़ लेंगे कमी को।
प्रियंका तारा ने बिल्कुल पकड़ लिया उस कमी को, बिल्कुल ऑप्शन डी उसने दिया है, यानी बिल्कुल सही आंसर दिया है, क्योंकि वो जानती है आंसर डी क्या है। देखो दीवान खैरात जो डिपार्टमेंट था बच्चों, ये स्टेब्लिश किया था किसने? फिरोज शाह तुगलक ने, और यहां दे रखा है सिकंदर लोदी। बाकी आंसर बिल्कुल सही है आपके, अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक, फिरोज शाह तुगलक, और ये जो दीवान खैरात है ये भी कौन है? फिरोज शाह तुगलक का ही डिपार्टमेंट था, लेकिन यहाँ क्या दे रखा है? सिकंदर लोदी दे रखा है। ये इसलिए ये स्टेटमेंट गलत होगा, और इसलिए ये गलत होगा तो आंसर भी आपका क्या रहेगा? डी ही रहेगा, है ना, क्योंकि not correct आपसे पूछा था। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे आया है, ही कॉल्ड हिमसेल्फ नायाब खुदाई और deputy of the God. Balban के बारे में क्वेश्चन आया, क्या बलबन अपने आप को नायाब खुदाई बोलता था, गॉड का deputy? He created Diwan Arz, department of military affairs, क्या इसने एस्टेब्लिश किया था? He propounded the theory of kingship, restored the peace and the Doab, क्या इसने किंगशिप थ्योरी को किया था? He liquidated the Turkish nobility Chalisa group of 40, क्या इसने चालीसा को खत्म करवा दिया था? बताइए क्या स्टेटमेंट सही है उसके बारे में, क्या स्टेटमेंट बलबन के बारे में सही है? चारों ही अगर पढ़ेंगे, प्रियंका तारे का फिर कहना है आंसर, देखो फिर उसने बिल्कुल सही अप्रोच लगाई, चारों ही उसका ऑप्शन है कि सर सही है। भाई बहुत अच्छे से बेटा, तुम इसलिए हर बार एग्जाम क्लियर कर जाती हो, ठीक है ना, गिफ्ट आपका आ गया है, तो आपका सही अप्रोच है, इतना अप्रोच लगाना ही अपने आप में बड़ी बात है। चलो बिल्कुल सही स्टेटमेंट आपने दिया है, यानी कि आप घर पे अच्छे से पढ़ाई कर रहे हो। I hope आपका CDS भी अच्छे से निकल जाएगा, ठीक है ना। देखो बच्चों उनका नहीं निकलता जो बरसाती मेंढक होते, एग्जाम के 10 दिन पहले सर सर ये पढ़ा दो, सर वो पढ़ा दो, उनका एग्जामिनेशन नहीं निकलता है, ठीक है। और कम से कम क्लास भी तो आए, वो क्लास नहीं आते हैं। चलो बच्चों ये देखते हैं which of the following statement is correct. देखना, Bukka is the Sangam king, send embassy to China. Saluva dynasty come to the throne after the first usurpation by Saluva Narasimha. Tulu dynasty come to the throne after the second usurpation by Veer Narasimha. या D all of the above. क्या तीनों सही है या इनमें से बताइए कौन सा सही है? बताइए क्या सही है इसका आंसर।
बड़ा फेमस क्वेश्चन है ये भी, अच्छा है, देखते कौन आंसर सही देता है इसके बारे में, जल्दी आंसर करिए। देखो बच्चों, अगर हम बात करें डायनेस्टी के बुक्का ने संगम किंग जो एम्बेसी चाइना भेजा है, बिल्कुल सही बात है। और Saluva dynasty come to the throne after the usurpation of Saluva Narasimha, बिल्कुल सही है। और फिर से सरप्शन हुआ Tulu dynasty come the throne, ये भी सही है। ये ना आपके चारों ही तीनों ही ऑप्शन सही है, ऑप्शन डी is correct रहेगा, ऑल ऑफ this क्या रहेगा, ऑल ऑफ this रहेगा। नेक्स्ट, अब आपसे पूछा है कि अहमद शाह अब्दाली का भारत पर अटैक करने का इमीडिएट रीजन क्या था जिसके कारण तीसरा बैटल युद्ध हुआ था। बड़ा फेमस क्वेश्चन कई बार एग्जामिनेशंस में आया है, UPSC ऐसे ही लेवल के क्वेश्चन पूछती है कि अहमद शाह अब्दाली ने भारत पर आक्रमण किया, उसका इमीडिएट कारण क्या था। He wanted to avenge to expulsion of Maratha office Viceroy Timur Shah from Lahore. क्या तैमूर शाह का ये बदला लेना चाहते थे? Second, the first is governor of Jalaluddin Adin Beg Khan invited him to invade Punjab. क्या इनको पंजाब के गवर्नर ने बुलाया था? He wanted to punish Mughal administration of non-payment of revenue of Chahar Mahal. क्या इनको मुगल ने पेमेंट नहीं दिया था इसलिए आए थे? He wanted to annex all fertile plain of Punjab border of Delhi and kingdom. क्या पंजाब के आसपास का पूरा फर्टाइल प्लेन चाहते थे? बताइए क्या कारण था? बड़ा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन ही UPSC की जान होते हैं। प्रियंका तारे का ए बिल्कुल सही आंसर दिया बेटा आपने। उस समय जो ला, उस समय जो उनका बदला लेना था मराठों से, वो बदला लेना था जो उनका वायसराय तो तैमूर शाह ऑफ लाहौर, उनको मराठों ने हरा दिया था बुरी तरह से, इसलिए अहमद शाह अब्दाली चाहता था इसका बदला लिया जाए, ठीक है, और कोई कारण नहीं था, तात्कालिक कारण, इसलिए उसने बदला लिया और वापस भी चला गया था, है ना। तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है आपका, ठीक है। चलो next, Indian history, who was Abdul Hamid Lahori? बताइए कौन था अब्दुल हमीद लाहौरी भारतीय के इतिहास में, बताइए कौन है ये, हु इज दिस? ये क्या इंपॉर्टेंट मिलिट्री कमांडर है अकबर का, या official historian reign of Shahjahan का, important noble conflict of Aurangzeb और chronicle poet during the reign of Mohammad Shah? बताइए कौन है ये आखिर अब्दुल हमीद लाहौरी? प्रियंका तारे का कहना है कि कमांडर ड्यूरिंग अकबर रीजन है। नहीं बेटा, तुम इस बार थोड़ा सा गलत हो गई। ये ऑफिशियल हिस्टोरियन था किसका, शाहजहां का। मैंने इसके बारे में बुक भी बताई थी, पादशाह नामा जो इसने बुक लिखी थी, कौन सी पादशाह नामा, वो इसी ने लिखी थी, किसके बारे में, शाहजहां के बारे में।
तो इसका आंसर जो रहेगा बी रहेगा, ये हिस्टोरियन था, ऑफिशियल हिस्टोरियन था, ठीक है। नेक्स्ट, अब आपको मैच करना है यहां पर कौन किस डायनेस्टी रिलेटेड रहे, इन डायनेस्टी और ये उनके रीजन है, कौन कौन किस डायनेस्टी रिलेटेड रहा है बताइए। सिसोदिया कहां से थे, आरवीडू कहां से थे, कछवा कौन थे और गजपति डायनेस्टी कहां की थी, ठीक है। ये बताइए कौन कहां कहां से थे। देखो सिसोदिया तो आपको बिल्कुल दिख रहा होगा कहां से संबंधित है, तो आप आंसर बिल्कुल इसका सही लगा दोगे। कहां से थे बच्चों? देखो सिसोदिया चित्तौड़ से थे, यानी टू आ जाएगा आपका, चित्तौड़ से थे सिसोदिया, है ना, सारे ही आप जानते हो, महाराणा प्रताप ये सब सिसोदिया डायनेस्टी के थे। आरवीडू की बात करें तो बच्चों ये पेनुकोंडा के थे, विजयनगर साम्राज्य में आते हैं। थ्री कछुआ डायनेस्टी आमेर की थी जिसमें राजा मानसिंह थे, वो गजपति जाजनगर उड़ीसा से थे, यानी टू थ्री वन फोर, तो टू थ्री ये वन फोर ये वाला है ना, इसको वन कर दो, one one four, option C रहेगा इसका, बिल्कुल सही है, है ना, two three one four option C है। नेक्स्ट, फिर आपसे पूछ लिया एक तरफ मंदिर है एक तरफ जगह है, कहां पर कौन कौन सा मंदिर है बताइए। बड़े फेमस टेम्पल है अभी भारत के, लेकिन साउथ इंडिया के हैं। मंदिर है विट्ठल स्वामी और हजारा स्वामी, तड़ापात्री एंड पार्वती, वरदराजन कंबरनाथ मंदिर, बड़े फेमस मंदिर। देखो बच्चों, विट्ठल स्वामी, हजारा स्वामी विजयनगर की कैपिटल हम्पी में थे बच्चों, तो टू। तड़ापति एंड पार्वती की बात करें तो ये कहां पर आते हैं बच्चों? चिदम्बरम में आते हैं, वन। और वद्रसान कंबनाथ ये आते कांचीपुरम में। कहां आते हैं बच्चों? कांचीपुरम में आते हैं, यानी थ्री। तो टू वन थ्री क्या हो जाएगा answer? Two one three, option A. बड़े फेमस टेम्पल है उस जमाने के, जिनको राजाओं ने बनवाया था। तो ऐसी चीजें आपको याद रखना, ठीक है। चलो बच्चों नेक्स्ट, देखो फिर से आपको ये विदेशी ट्रेवलर्स दे रखे, एक तरफ राजा दे रखे, तो बताइए किस किस के समय में कौन कौन आया था बताइए। Abdul Razzaq, Nunez, Nicola de Conti, Barbosa, कहां से कौन कौन लोग आए थे और किसके समय आए थे बताइए।
देखो अब्दुल रजाक फारस से आया था, किसके समय आया था? अब्दुल रजाक फारस से आया, देवराय सेकंड के समय आया था, यानी टू। नूनीज बच्चों बड़ा फेमस था, ये अच्युत देव राय के समय आया था। फोर। निकोला डी कॉन्टी ये देवराय फर्स्ट के समय आया था इटली से। और बारबोसा ये बड़ा फेमस था, इटालियन था, ये कृष्णदेव राय के समय आया। टू फोर वन थ्री कहां पर? Option D, two four one three, option D is correct बच्चों। क्या जाएगा आपका? डी आंसर आ जाएगा। इजी है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है यहां पर, ठीक है। तो ये आपको ऐसे मैच करना है, कौन कहां से कब आया। मध्यकालीन इतिहास में ये चीजें महत्वपूर्ण पूछी जाती है और ट्रेवलर के क्वेश्चंस बहुत आते हैं, कौन कहां से कब आया, ठीक। नेक्स्ट, ये विजयनगर की डायनेस्टी और ये विजयनगर के राजा हैं, ठीक है। अब आपको मैच करना है कि कौन सा किस डायनेस्टी से संबंधित है। संगम से कौन है, सालू से कौन है, तुलु से कौन है और आरवीडू से कौन है। देखो संगम डायनेस्टी से बात करूं तो यहां पर हरिहर और बुक्का यानी फोर आ जाएगा, वन का। सालू से बात करूं तो सामने लिखा रहा सालू नरसिंह यानी टू आ जाएगा। तुलु से बात करूं तो वीर नरसिंह बिल्कुल सही है यानी कि थ्री आ जाएगा, और फिर बचा वन, यानी four two three one, four two three one, four two three one option A में आपको दिखेगा, है ना। बिल्कुल विजयपाल ऑप्शन ए जो रहेगा ये रहेगा। तो फोर टू थ्री वन ये अगर आप जमाओगे तो सही मैचिंग कर जाएंगे, लेकिन उसी बच्चे का सही मैच होगा जिसने पढ़ा हुआ है प्यारे बच्चों। इसलिए पढ़ना तो जरूरी है, पढ़ना पड़ेगा तभी आंसर दे पाएंगे हम, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, अब पूछा है जहांगीर इंट्रोड्यूस the दो अस्पा एंड सी अस्पा system, what did the imply. अब ये अगर पढ़ा है तो आपको पता होगा जहांगीर के बारे में दो अस्पा सी अस्पा, यानी मनसबदारी सिस्टम में उसने ऐड किया था दो अस्पा सी अप्सा, ये घुड़सवार और जात के बारे में है। अब ये जिन बच्चों ने अच्छे से इतिहास पढ़ा उनको पता है क्या चीज है। It implied that a mansabdar holding this rank has to maintain and was paid for double the quota for troopers indicate his sawar rank. Be it implied that Mansabdar holding his rank maintain is was paid for double quota for troopers indicate by Jat rank. It implied Mansabdar holding this rank had to maintain was paid for half of the quota troopers indicate his Sawar rank. देखो बच्चों, इसमें मैं आपको, आपको प्रियंका तारे ने ये बोला, बिल्कुल सही बोला है इस बच्चे ने, क्योंकि इसको पता है मनसबदार जो होल्डिंग रैंक होती थी उसको मेंटेन करने के लिए डबल पेमेंट दिया जाता था ट्रूपर्स को, यानी जो सवार रैंक है उसको सवार रैंक को डबल किया जाता था। यानी आपको अगर पाँच घुड़सवार है तो आपको दस ट्रूपर्स रखना पड़ेंगे। ऐसे रैंक के हिसाब के आपके ट्रूपर्स होते थे बच्चों, है ना? डबल, दो स्पैन सी एस पर डबल और तीबल इसमें होते थे, हर चीज के लिए डबल होता था। तो ये ऑप्शन बिल्कुल सही लगाया उसका, क्योंकि सोचना था उसका, बिल्कुल ये बिल्कुल करेक्ट है। Next, consider the following statement about Sufism in India. सूफी के बारे में आपको बताना है क्या स्टेटमेंट सही है। सूफी संतों के बारे में आपने बहुत सुना है, क्या चीज सही है सूफियों के बारे में बताइए। A pilgrimage called Ziyarat to tomb of Sufi Sant is an important feature. The most influential group of Sufi in India were the Chishti. Priyanka Tare का ऑप्शन बी है, उसका कहना है कि जो सूफी है वो सबसे फेमस जो चिश्ती थे, ऑप्शन बी है। पाल का ए है। देखते किसका सही है बच्चों। अगर मैं इसके बारे में बात करूँ तो pilgrimage called Ziyarat to tomb of Sufi Sant is an important feature. जियारत का मतलब होता है दर्शन करना, बिल्कुल सही बात है। पिलग्रिमेज जो तीर्थ यात्री होते थे उनके लिए कोल जियारत, जो टॉम में जाते थे सूफी संत को, उसको जियारत कहा जाता और ये इंपॉर्टेंट फीचर होता था। मोहम्मद बिन तुगलक, अकबर, ये कई सारे लोग जियारत के लिए गए थे, है ना। The most influence group of Sufi were then Chishti, ये बात सही है, मोइनुद्दीन चिश्ती। और आपको, अ, इसमें बहुत सारे चीजें, अमीर खुसरो, ठीक है, कई सारे लोग ऐसे थे जो इस संप्रदाय के बड़े फेमस संत हुआ करते थे। बिल्कुल सही आंसर, ये दोनों ही करेक्ट आंसर। बख्तियार काकी, बाबा फरीद, ठीक है, एक से एक लोग इस संप्रदाय के लोग हुआ करते थे, बड़ा फेमस संप्रदाय था, ठीक है। तो ये बात है। Next, with reference to Delhi Sultanate, who was the founder of Sayyid dynasty. देखो ये डबल आ गया है, सैयद डायनेस्टी का फाउंडर पूछा है कि कौन था, बताइए। दिल्ली सल्तनत। निकिता यादव का आंसर सी है, मोहम्मद शाह था। मोहम्मद शाह था क्या? किसके पहले का आंसर है ये? सुमन सिंह का आंसर ए है, खिज्र खान। प्रियंका तारे का भी ए है, खिज्र खान। बिल्कुल सही आंसर दिया बच्चों। आपको पता है तैमूर के साथ आया था और इसी खिज्र खान ने सैयद डायनेस्टी को स्टेब्लिश किया था। ठीक है, कोई बात नहीं, पहले वाला था तो इस वाले का ये आंसर है। चलो बिल्कुल सही। Next, which one of the following monuments has a done which is said to be one of the largest in the world?
जो टॉम पूछा है बच्चों आपसे, कौन सा टॉम सबसे लार्जेस्ट है वर्ल्ड में? बड़ा फ़ेमस है, नाम कई बार सुना भी होगा आपने। Tomb of Sher Shah Sasaram, Jama Masjid Delhi, tomb of Ghiyasuddin Tughlaq Delhi या गोल गुंबद बीजापुर? बताइए। प्रियंका तारे का ऑप्शन बी है, जामा मस्जिद दिल्ली। जामा मस्जिद दिल्ली का डोम है। चलो, बाकी बस से प्रियंका तारे ने भी आंसर दिया, बाकी बच्चों का आंसर क्या रहेगा? ए। ए आंसर है टॉम ऑफ़ शेरशाह सासाराम। अरे बच्चों, सबसे फ़ेमस भूल भूल गए गोल गुंबज बीजापुर। बीजापुर का गोल गुंबज ही नाम है उसका, गोल गुंबज है, बड़ा फ़ेमस गुंबज है बीजापुर का। देखा ना कितनी बड़ी टॉम है उसकी गोल गुंबज की। फ़ेमस है, इन सब में सबसे बड़ा माना जाता है उसका लार्जेस्ट है वन का, इसलिए तो बोलते सबसे बड़ी गुंबद आपने नहीं पढ़ा, लार्जेस्ट टॉम ऑफ़ इंडिया या वर्ल्ड के बारे में गोल गुंबज आता है। कई बार तो पढ़े तो वन लाइन फैक्ट के क्वेश्चन है। हैं, क्या है वन लाइन फैक्ट ये क्वेश्चन है, गोल गुंबज बीजापुर, कई बार आप पढ़े हुए हैं इसको, फिर भी आंसर आप गलत कर रहे हैं। चलो कोई बात नहीं। Next, Alai Darwaza build by Alauddin Khilji से gateway leading into the extension of, बताइए जो अलाई दरवाज़ा बनाया अलाउद्दीन खिलजी ने, इसका मतलब ही होता है अलाई दरवाज़ा है अलाउद्दीन का दरवाज़ा। इस गेटवे ऑफ़ लीडिंग एक्सटेंशन, ये इसका जो लीडिंग एक्सटेंशन है वो किसका है? कुतुब मीनार का है, कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद का है, टॉम ऑफ़ इल्तुतमिश का है, अढ़ाई दिन का झोपड़ा का है, बताइए किसका एक्सटेंशन है वो? बड़ा फ़ेमस है, दिल्ली में कभी जाओ तो सब पास पास में बने हुए हैं। बताइए अलाई दरवाज़ा किसका एक्सटेंशन है? प्रियंका तारे का कहना है सर कुतुब मीनार का है। बच्चों कुतुब मीनार जो है आपने देखा होगा बड़ी फ़ेमस मीनार है, इसके साइड में अलाई दरवाज़ा बना हुआ है।
लेकिन इसका इसका एक्सटेंशन वे जो है बच्चों, जामा कुव्वतुल इस्लाम मॉस्क्यू जो उसके पीछे आ रही है, ठीक है ना, ऐसे ये यहाँ बना हुआ है, इसके साइड में ये बना हुआ, सब ऐसे पास पास में बने हुए, यहीं पर इल्तुतमिश की कब्र भी बनी हुई, सब है। आप जाओगे तो दिल्ली, ले, लेकिन इसका एक्सटेंशन वे क्या, कुव्वतुल इस्लाम मॉस्क्यू है, भारत की पहली मस्जिद जो मंदिर तोड़कर बनाई गई थी, है ना। मेहरौली स्तंभ जो कई सारे हिंदू और जैन मंदिर को तोड़कर इन लोगों ने बनाया, वो कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद है जो दिल्ली में है आज भी। और वहां पर मेहरौली स्तंभ आज भी दिल्ली का गड़ा हुआ, जो संस्कृत में गुप्त डायनेस्टी के बारे में जानकारी देता है, ठीक है। तो इसका आंसर जो रहेगा प्यारे बच्चों ऑप्शन बी रहेगा। हाँ, साइड में कुतुब मीनार भी है, लेकिन इसका एक्सटेंशन वे नहीं है, लीडिंग एक्सटेंशन वे नहीं है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज अढ़ाई दिन का झोपड़ा? अब तो आप जान ही गए होंगे अढ़ाई दिन का झोपड़ा क्या, मॉस्क्यू टेम्पल है, सेंट हट से टावर है, क्या है बताइए। इसका आंसर तो आप सभी दे देंगे क्योंकि आपको पता है अढ़ाई दिन का झोपड़ा क्या चीज है। क्या है बच्चों, क्या अढ़ाई दिन का झोपड़ा है? जल्दी आंसर। आज का ये लास्ट क्वेश्चन है। प्रियंका तारे का आंसर बिल्कुल है सर, ये मस्जिद है। बिल्कुल बच्चों, अढ़ाई दिन का झोपड़ा इसलिए कहते हैं क्योंकि मात्र ढाई दिन में इसको बना दिया था। वो कुछ नहीं किया था, जो हमारे मंदिर बने हुए थे उन मंदिरों को तोड़कर ऊपर से डोम बना दी गई, बस ये मस्जिद बन गई। इनका ऐसे ही तो काम होते थे पहले, ठीक है, ऐसे ऐसे इसको बना दिया गया है, तो ये डोम अढ़ाई दिन का झोपड़ा हो गई मस्जिद। कहाँ पर है? अजमेर में, जहां पर हमारा संस्कृत विद्यालय सरस्वती जैन मंदिर होता था, उसको तोड़कर इन्होंने बनाई थी इसको। तो कोई दिमाग नहीं था, हमारे आर्किटेक्चर यूज करते थे लोग और बनाते थे, ठीक है बच्चों। चलो तो आज का इतना ही क्वेश्चन रखे हमने, और इसको हमने ज्यादा एक्सप्लेनेशन करते आज थोड़ा सा बच्चे व्यस्त हैं शायद कहीं पर, तो हम आगे अगर क्वेश्चन रहेगा तो आगे ये सीरीज चालू रखेंगे, क्योंकि जिन बच्चों के लिए रखी गई है वो बच्चे भी होना जरूरी है। CDS के बच्चे तो इसमें कम है, कोई बात नहीं, आप जितने रहोगे अगर ऐसा हुआ तो हम कंटिन्यू करेंगे, अन्यथा इसको बीच में ही छोड़ेंगे हम, ठीक है। बाकी और एयरफोर्स और NDA के बच्चों के लिए प्रारंभ किया जाएगा। तो सभी बच्चों को जय हिंद, वंदे मातरम। नेक्स्ट मिलते हैं फिर, ठीक है। आपको जय हिंद, वंदे मातरम।